हाय फ्रेंड्स, देखिए हाजिर हूँ आज आप लोगों के लिए ये बहुत ही खूबसूरत बुनाई डिज़ाइन लेकर, जो कि देखने में आपको मुश्किल लग रहा होगा और बिल्कुल यूनिक पैटर्न है और बनाने में उतना ही आसान है। देखिए बैक साइड से भी बहुत अच्छा ये दिखाई देता है, इस तरह से डायमंड पैटर्न है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके लिए हमें जो स्टिचेस चाहिए, जो फंदे चाहिए, ट्वेल्व के मल्टीपल में टू एक्स्ट्रा, बारह बारह के मल्टीपल में दो एक्स्ट्रा फंदे हमें लेने होंगे। यहाँ पे मैंने इसे पचास फंदों पे बनाया है, फिफ्टी स्टिचेस पे बनाया है और अभी हम इसे छब्बीस फंदों पे बनाएंगे। ट्वेंटी सिक्स स्टिचेस मैंने यहाँ पे लिए हैं, छब्बीस फंदे, तो इस पे बनाएंगे। पहली सिलाई सीधी तरफ से, रो वन राइट साइड। तो देखिए आप इसे जो है बॉर्डर के बाद भी बना सकते हैं, मैं यहाँ पे बिना बॉर्डर के इसे स्टार्ट करूँगी। तो पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे एच स्टिच, क्योंकि हमारी फर्स्ट रो है ये कास्ट ऑन के बाद। अब बारह फंदों का जो पैटर्न है, तो पैटर्न रिपीट यहाँ से स्टार्ट होगा। देखिए बारह फंदे जो हमने रिपीट करने हैं, चार फंदे पहले उल्टे बुनेंगे, दो, तीन, चार, फिर चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। तो ये हमने जो बारह फंदे बुने हैं, चार उल्टे, चार सीधे, चार उल्टे, ये हमने पूरी रो में रिपीट करते जाना है। फिर से चार फंदे पहले उल्टे आएंगे, फिर चार फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, फिर चार फंदे उल्टे। और ये बारह फंदे हमने पूरी रो में रिपीट करते हुए ये रो कंप्लीट करनी है। लास्ट के चार फंदे उल्टे आने के बाद हमारा एच स्टिच ही रहेगा। ये देखिए, इसे हम सीधा बुन लेंगे। तो ये एच स्टिच को सीधा बुन लिया। अब रो टू रॉन्ग साइड, दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से। इसमें फ्रेंड्स हम सारे फंदों को उल्टा बुनेंगे और हमारी जितनी भी रॉन्ग साइड की रोज हैं, जितनी भी उल्टी तरफ से सिलाइयाँ हैं, वो उल्टी ही आएंगी। Purl all in all the wrong side rows. तो ये पूरी की पूरी रो हम पहले उल्टी बुनकर कंप्लीट कर लेंगे, पर्ल ऑल। तो अब देखिए हमारी थर्ड रो, तीसरी सिलाई बहुत ही आसान है ये भी। पहले फंदे को स्लिप करेंगे। अब पहले हमने चार फंदे उल्टे बुने थे, अब हम तीन फंदे ही उल्टे बुनेंगे। पर्ल थ्री, एक, दो, तीन और धागा पीछे ले जाएंगे। ये देखिए, ये जो हमारे तीन फंदे हैं, एक उल्टा और दो ये वाले सीधे, जो ये चार सीधे बुने थे उसमें से इन तीनों को ऐसे लेंगे पहले, और हमने जो है इस उल्टे फंदे को पीछे से लेकर आना है, तो ऐसे उतारेंगे। इन आगे वाले जो ये दो सीधे फंदे हैं देखिए, इन्हें आगे लेकर आएंगे ऐसे, यानी कि हमने दो फंदों को जो है राइट हैंड की तरफ को ट्विस्ट कर लिया एक फंदे के। अब पहले इन दोनों को तो हम सीधा बुनेंगे ऐसे, और क्योंकि ये फंदा हमारा उल्टा था जिसे हमने इस तरफ को लेकर आए थे, तो इसे उल्टा बुन लेंगे ऐसे। फिर धागा पीछे ले जाएंगे। अब फिर अगले ये दो फंदे सीधे और एक ये उल्टा फंदा है, इन तीनों को उतारेंगे और ये जो दो सीधे फंदे हैं इन्हें लेफ्ट साइड को लेकर आने के लिए पहले इन्हें लेंगे सिलाई पे और इस उल्टे फंदे को पीछे से होते हुए आगे लाएंगे ऐसे। अब पहले इस फंदे को उल्टा बुन लेंगे, इसे हम उस तरफ से घुमा के लाए हैं लेकिन उल्टा ही फंदा है ये, तो उल्टा बुन लेंगे। और ये देखिए, ये जो दो सीधे फंदे हैं इन दोनों को सीधा बुन लेंगे ऐसे। अब बीच के ये चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, सॉरी छह फंदे हैं ये, छह फंदे ये उल्टे आ जाएंगे। तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे ले जाएंगे। अब फिर से हमने जो ये हमने बारह फंदे बुने हैं इन्हीं को हम रिपीट करेंगे। देखिए फिर से इनको उतारा, जो ये पीछे वाला फंदा है उल्टा वाला, इसे पीछे से लेकर आएंगे और इन सीधे फंदों को आगे से लेकर आएंगे ऐसे। अब पहले इन्हें सीधा बुन लेंगे, वन टू, फिर इस फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब इन अगले तीन फंदों को भी उतारेंगे, जो ये सीधे फंदे हैं इन्हें आगे से लेफ्ट की साइड को लेकर आना है और इस उल्टे फंदे को पीछे से लेकर आना है आगे को ऐसे। अब इसे उल्टा बुनेंगे क्योंकि ये फंदा उल्टा ही था, और इन दो फंदों को सीधा बुन लेंगे। फिर छह फंदे उल्टे आएंगे। फिर से हमने ये दो बार जो ऐसे ट्विस्टिंग की ये करनी है, तो लास्ट में जब ये ट्विस्टिंग करेंगे उसके बाद हमारे तीन फंदे बचेंगे। सिमेट्रिकल पैटर्न है, एक दो तीन, तो इस तरफ भी ये तीन फंदे उल्टे आ गए। लास्ट में एस स्टिच बचेगा जिसे हम सीधा बुन लेंगे। तो थर्ड रो हमारी ऐसे कंप्लीट हुई। फोर्थ रो सारी उल्टी बुन लेते हैं, फिर से चौथी सिलाई सारी उल्टी बुन लेंगे। तो ये रो बुनने के बाद अब हमारी फिफ्थ रो पांचवी सिलाई देखिए, पहले फंदे स्लिप करेंगे। अब इस बार हमारे दो ही फंदे उल्टे आएंगे। पहले चार फंदे उल्टे आए थे फर्स्ट रो में, फिर थर्ड रो में तीन फंदे उल्टे आए थे। अब दो फंदे उल्टे आएंगे, फिर धागा पीछे ले जाएंगे और इन तीन फंदों में हमने फिर से वही ट्विस्टिंग करनी है। तीन फंदों को उतारा, जो उल्टा फंदा है इसे पीछे से लेकर आएंगे और जो दो सीधे फंदे हैं इन्हें आगे से राइट को ऐसे ट्विस्ट कर लेंगे। अब पहले इन सीधे फंदों को तो सीधा बुन लेंगे और जो ये उल्टा फंदा है इसे उल्टा बुन लेंगे। अब जो पहले के दो उल्टे फंदे थे ये ये भी उल्टे बुने जाएंगे ऐसे। धागा हमारा आगे ही रहेगा। अब अगले तीन फंदों में हमने फिर से ट्विस्टिंग करनी है। ये देखिए, इन दो फंदों को आगे से लेकर आएंगे और इस उल्टे फंदे को पीछे से लेकर जाएंगे ऐसे। इसे उल्टा बुन लेंगे, फिर इन दो फंदों को सीधा बुन लेंगे। वन टू। अब इस बार हमारे ये चार फंदे उल्टे आ जाएंगे। जो पहले छः थे अब ये चार रह गए हैं, तो ये चार फंदे उल्टे आएंगे। और फिर हमने यही बारह फंदे रिपीट करते जाना है। देखिए फिर से इन तीन फंदों को उतारा, इस उल्टे फंदे को पीछे से और इन दो सीधे फंदों को आगे से ऐसे ट्विस्ट करेंगे। पहले इन्हें सीधा बुन लेंगे दोनों को, फिर इस एक फंदे को उल्टा बुन लेंगे। अब ये बीच के दो फंदे भी उल्टे आएंगे। फिर धागा हमारी तरफ ही रहेगा। अगले तीन फंदों में हमने फिर से यही ट्विस्टिंग करनी है। ये जो सीधे फंदे हैं इन्हें आगे से लेकर आएंगे और जो ये उल्टा फंदा है इसे पीछे से ऐसे आगे लेकर आएंगे। अब इसे उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, इन दो फंदों को सीधा बुन लेंगे। वन टू। तो पूरी रो में ये बारह फंदे रिपीट करते जाएंगे। लास्ट जब हम ये ट्विस्टिंग करेंगे उसके बाद हमारे तीन फंदे ही बचेंगे, जिनमें से दो उल्टे और एक फंदा सीधा जाएगा। तो ये हमने फिफ्थ रो कंप्लीट की। सिक्स रो पूरी उल्टी बुन लेते हैं, छठी सिलाई सारी उल्टी बुन लेंगे। तो ये पूरे के पूरे फंदे उल्टे बुन लेते हैं। फ्रेंड्स अब देखिए हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई है। सेवेंथ रो सातवीं सिलाई, पहला फंदा स्लिप करने के बाद इस बार एक ही फंदा उल्टा आएगा। फिर धागा पीछे ले जाएंगे और इन तीन फंदों में हमने फिर से वही ट्विस्टिंग करनी है। दो फंदों को जो है वो आगे से लेकर आएंगे और उल्टे फंदे को पीछे से लेकर जाएंगे ऐसे। अब इन दो फंदों को तो सीधा बुन लेंगे, जो ये सीधे फंदे हैं उस उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे। इस बार बीच के चार फंदे उल्टे आ जाएंगे। एक, दो, तीन, चार। फिर इन तीन फंदों में ये देखिए दो फंदों को आगे से लेफ्ट को लेकर जाएंगे और इस एक फंदे को पीछे से आगे लाएंगे, इसे उल्टा बुनेंगे और इन दो फंदों को सीधा बुन लेंगे।
इस बार हमारे ये बीच के दो ही फंदे उल्टे रह जाएंगे। अब जो पहले यहाँ से आठ थे, फिर छः, फिर चार और अब ये दो फंदे रह गए। फिर हमने यही बारह फंदे रिपीट करने हैं। फिर से देखिए ऐसे ही हमने इन तीन फंदों में से दो को, जो सीधे फंदे हैं दो, इन्हें आगे से लेकर जाना है राइट की साइड को, ऐसे एक फंदे के राइट को हमने इसे ट्विस्ट किया। अब इन दो को सीधा और इस एक को उल्टा बुन लेंगे। बीच के चार फंदे भी उल्टे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और फिर से हमने इन तीन फंदों में जो ये दो सीधे फंदे हैं इन्हें लेफ्ट की तरफ को ट्विस्ट करने के लिए आगे से लेफ्ट को और इस एक फंदे को पीछे से आगे लाकर उल्टा बुन देंगे। फिर ये दो फंदे सीधे। तो पूरी रो में ये बारह फंदे जब रिपीट करते जाएंगे, लास्ट में हमारा एक फंदा ये एच स्टिच से पहले बचेगा जिसे उल्टा बुनेंगे और एच स्टिच को सीधा। तो ये हमारी सेवेंथ रो कंप्लीट हुई। एट्थ रो फिर हम पूरी उल्टी बुन लेते हैं, आठवीं सिलाई सारी उल्टी बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स आठ सिलाइयाँ जो थी वो बहुत आसान थी, सिर्फ आपको दो सिलाइयाँ समझ में आ जाएं उसके बाद ये इजीली चलता जाता है। अब देखिए एक फंदा स्लिप करने के बाद उल्टे फंदे हमारे जो थे चार, तीन, दो, एक रह गए थे। अब ये एक भी ख़त्म हो जाएगा, यानी कि अब यहीं से हमने ये ट्विस्टिंग कर देनी है। स्लिप करने के बाद जो है हमने इन दो फंदों को ट्विस्ट कर दिया, इन्हें सीधा बुन लेंगे और इस एक फंदे को उल्टा बुनेंगे ऐसे। अब बीच के छह फंदे उल्टे आ जाएंगे, जो चार थे अब ये छह हो गए हैं, इन छह को उल्टा बुनेंगे, तीन, चार, पाँच, छः, और फिर इन दो फंदों को अगले दो एक फंदे से जो है लेफ्ट की साइड को ट्विस्ट कर देंगे ऐसे। अब इसे उल्टा बुनेंगे, इन दो फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब फ्रेंड्स ये ट्विस्टिंग की हमने, इसी के साथ ही हमारी अगली ट्विस्टिंग शुरू हो जाएगी, क्योंकि ये हमारे बारह फंदे हो गए, यही हमने रिपीट करने हैं। फिर से अगले तीन फंदों में हमने ये देखिए दो फंदों को जो है वो पहले राइट की तरफ को ट्विस्ट करना है, सीधे वालों को। अब इन्हें सीधा बुनेंगे, एक, दो, फिर इस फंदे को उल्टा, बीच के छह फंदे भी उल्टे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर धागा हमारी तरफ ही रहेगा। इन तीन फंदों में से दो को जो है ऐसे लेफ्ट की साइड को, यानी कि बाईं साइड को हमने जो है घुमाने के लिए आगे लेकर आएंगे और इन जो एक फंदा उल्टा है इसे पीछे से आगे लाकर उल्टा बुन देंगे। अब ये दो फंदे भी सीधे बुने जाएंगे।
और ये हम जब बार बार रिपीट करेंगे लास्ट में सिर्फ एच स्टिच रहेगा जिसे हमने सीधा बुन लेना है। तो ये हमारी नौवीं सिलाई कंप्लीट हुई। दसवीं सिलाई टेंथ रो हम पूरी उल्टी बुन लेंगे। तो सारे फंदे उल्टे बुन लेते हैं। फ्रेंड्स, ये हमारी दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं और अब हमने जैसे यहाँ तक जो था रो वन जैसे हमने बुनी थी अब वैसे ही बुनना है। यानी कि देखिए ये दो फंदे हमारे सीधे आएंगे, आठ फंदे उल्टे आ जाएंगे, तीन चार पाँच छः सात आठ। फिर ये दो फंदे जो सीधे आएंगे देखिए ऐसे, और ये जो बारह फंदे हैं ये हमने रिपीट करते जाना है। तो जैसे रो वन में किया था यानी कि चार सीधे आठ उल्टे बनते जाएंगे। जब हम दो सीधे फिर से बुनेंगे फिर आठ उल्टे बुनेंगे तो यहाँ बीच में जो है चार सीधे आठ उल्टे ही होते जाएंगे ना ये। तो हम ये आठ फंदे जो है इन्हें उल्टा बुन लेंगे और ये बारह फंदे रिपीट करेंगे हम बार बार। दो उल दो सीधे आठ उल्टे दो सीधे ऐसे। फिर लास्ट में हमारा एच स्टिच रहेगा जिसे हम सीधा बुन लेंगे। तो ये हमारी बहुत ही इजी वाली रो थी जिसमें हमने ट्विस्टिंग नहीं की, नॉर्मल इन फंदों को बुना। <clears throat> अब इस तरफ से इन सारे फंदों को उल्टा बुन लेंगे। ट्वेल्थ रो बारहवीं सिलाई। तो फ्रेंड्स बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब ये जो ट्विस्टिंग हमने बाहर की तरफ को की थी ये हमारी अंदर की तरफ को आएगी, यानी कि लेफ्ट की साइड को जाएगी, और ये लेफ्ट को की थी अब ये राइट की साइड को जाएगी। तो थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगी फिर आपको इजीली समझ में आएगा। देखिए पहला फंदा स्लिप करने के बाद हमारा पैटर्न रिपीट स्टार्ट होना है बारह फंदों का, जिसमें हमने ये तीन फंदे उतारे, इन दो फंदों को जो है आगे से लेफ्ट को लेके गए और इस एक फंदे को पीछे से राइट की तरफ को लेकर आए ऐसे। अब हम धागा आगे लेकर आएंगे, इस एक फंदे को तो उल्टा बुन लेंगे और ये जो दो फंदे हैं इन्हें सीधा बुन लेंगे, वन टू। अब ये आठ फंदे थे उल्टे, उनमें से छह फंदे रह गए क्योंकि एक हमने इस तरफ को ट्विस्ट कर दिया, एक हमारा उस तरफ को चला जाएगा, तो बीच के छह फंदे हमारे उल्टे आ जाएंगे। तीन चार पाँच छः। फिर इन तीन फंदों को हमने ऐसे ट्विस्ट करना है, इन दो फंदों को आगे से लेकर आएंगे राइट की साइड को, ऐसे धागा पीछे ले जाएंगे, इन दोनों को तो सीधा बुन लेंगे, एक और ये दो।
इस एक फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब धागा हमारी तरफ ही रहेगा। अगले जो तीन फंदे हैं इनको उतारा, इन दो फंदों को आगे से लेफ्ट को लेकर जाना है और इस एक फंदे को पीछे से राइट को लेकर आना है। अब इसे उल्टा बुनेंगे, इन दोनों फंदों को सीधा बुन देंगे, फिर छह फंदे हमारे उल्टे आ जाएंगे। तो ये बारह फंदे हम बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे। पाँच और ये छः, ऐसे। अब फिर ये जो हमारे तीन फंदे हैं इनको हमने दो फंदों को राइट की तरफ को ट्विस्ट करना है, इन सीधे फंदों को। तो इस उल्टे फंदे को हम पीछे से और इन सीधे फंदों को आगे से राइट को लेकर जाएंगे ऐसे। अब पहले इन दोनों को सीधा बुनेंगे और इस एक फंदे को उल्टा और फिर एस स्टिच को सीधा। अब हमारी चौदहवीं सिलाई फोर्टीन रो सारी उल्टी बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स अब देखिए रो फिफ्टींथ पंद्रहवीं सिलाई, पहला फंदा स्लिप किया। अब पहले एक फंदा उल्टा आएगा। देखिए यहाँ पे हमारे चार थे, फिर तीन दो एक, फिर एक भी नहीं था। अब हमारे ये उल्टे फंदे फिर से बढ़ते जाएंगे। एक था, अब ये दो हो जाएंगे। एक तो हमने उल्टा बुना, अब जब हम ट्विस्टिंग करेंगे तो ये उल्टा फंदा जो है ये भी आगे आ जाएगा पीछे से होते हुए ऐसे, फिर इसे उल्टा बुन लेंगे। तो ये दो उल्टे हो गए यहाँ पे। अब ये दो फंदे सीधे, अब बीच के चार फंदे उल्टे आएंगे, एक दो तीन चार। फिर इन धागा पीछे ले जाएंगे, इन तीन फंदों को में से जो ये सीधे फंदे हैं इन्हें हमने राइट की तरफ को यानी बाईं तरफ को लेकर आना है। तो आगे से इन्हें हम बाईं तरफ को ऐसे ले आएंगे। अब इन्हें सीधा बुनेंगे और इस एक फंदे को उल्टा बुनेंगे। बीच के दो फंदे उल्टे आएंगे जो पहले वाले थे ऐसे। अब फिर इन तीन फंदों में हमने धागा हमारी तरफ ही रहेगा। ये देखिए इस दो फंदों को लेफ्ट की तरफ को यानी बाईं तरफ को ट्विस्ट करना है। तो इस उल्टे फंदे को पीछे से आगे लेकर आएंगे, उल्टा बुन लेंगे, फिर इन दो सीधे फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब बीच के चार फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक दो तीन चार। फिर से हमने इन तीन फंदों में से इस उल्टे फंदे को पीछे से और इन सीधे फंदों को आगे से ऐसे राइट की तरफ को ट्विस्ट कर लिया। इन दोनों फंदों को तो सीधा बुनेंगे और इस एक फंदे को उल्टा और अगला फंदा भी उल्टा आएगा, एच स्टिच को सीधा बुन लेंगे।
अब रो सिक्सटीन, सोलहवीं सिलाई सारी उल्टी बुन लेंगे, पर्ल ऑल। अब देखिए रो सेवनटीन, सत्रहवीं सिलाई, पहले फंदे को स्लिप किया, अब दो फंदे उल्टे, जो पहले एक था अब दो फंदे ये उल्टे आएंगे। धागा हमारी तरफ ही रहेगा। इन तीन फंदों में से हमने दो को आगे की तरफ से बाईं तरफ ट्विस्ट करना है, लेफ्ट की तरफ को, और इस एक फंदे को उल्टा बुनेंगे, फिर इन दो फंदों को सीधा। अब बीच के हमारे दो फंदे ही उल्टे रहेंगे, एक दो, फिर धागा पीछे ले जाएंगे। अब ये अगले तीन फंदे हैं, इनमें से फिर उल्टे फंदे को पीछे से और इन सीधे फंदों को आगे से लेकर आएंगे इस तरह से, राइट की तरफ को ट्विस्ट करने के लिए। अब इन्हें सीधा बुनेंगे, फिर इसे एक फंदे को उल्टा, धागा अपनी तरफ ही रखेंगे। अब ये हमारे एक दो तीन चार, चार फंदे उल्टे आ जाएंगे ऐसे। फिर इन ये जो हमने किया है इसी को रिपीट करने के लिए फिर से दो फंदों को स्लिप करेंगे, इस तीसरे फंदे को भी, दो को जो है इस तरफ से आगे से लेफ्ट की तरफ को लेके जाएंगे और इस उल्टे फंदे को पीछे से ऐसे आगे लेकर आएंगे, इसे उल्टा बुनेंगे, इन दो फंदों को सीधा बुनकर ऐसे बीच के दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर धागा पीछे ले जाएंगे। इन तीन फंदों में से दो फंदों को हमने जो सीधे फंदे हैं इन्हें आगे से दाईं तरफ लेके आना है, राइट की तरफ को ऐसे। आप केबल नीडल की हेल्प से भी ये कर सकते हैं अगर आपको उसमें इजी लगता हो तो। इस एक फंदे को उल्टा बुनेंगे और ये जो बाकी के फंदे बचेंगे दो, इन्हें भी उल्टा बुनेंगे और स्टिच को सीधा बुन लेंगे। तो ये हमारी रो सेवनटीन कंप्लीट हुई, सत्रहवीं सिलाई कंप्लीट हुई। और फिर से हम इन फंदों को इस तरफ से उल्टा बुन लेंगे, पर्ल ऑल। तो अब देखिए उन्नीसवीं सिलाई रो नाइनटीन, पहले फंदे को स्लिप करेंगे, तीन फंदे उल्टे बुने जाएंगे इस बार, एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे बुनने के बाद धागा जो है अपनी तरफ ही रखेंगे और इन तीन फंदों को ऐसे ट्विस्ट करेंगे, दो को आगे से लेकर जाएंगे दाईं तरफ और एक को जो है पीछे से लेकर आएंगे आगे की तरफ को, इसे उल्टा बुनेंगे, इन दो फंदों को सीधा बुनेंगे, एक दो, फिर अगले जो है, अब क्योंकि बीच के उल्टे फंदे हमारे ख़त्म हो चुके हैं, अब ये जो उल्टा फंदा है इसे हमने पीछे की तरफ से लेकर जाना है और इन जो सीधे फंदे हैं इन्हें आगे की तरफ से दाईं तरफ को लेकर आना है ऐसे। अब इन्हें बुनेंगे पहले सीधा, एक दो, फिर इस उल्टे फंदे को उल्टा बुनेंगे। अब बीच के छह फंदे उल्टे आ जाएंगे इस बार, एक दो तीन चार पाँच छः। फिर इन दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे ऐसे, इस एक फंदे को भी उल्टा बुनेंगे, इन दो फंदों को सीधा बुनेंगे। फिर बीच का ये उल्टा फंदा हमारा ख़त्म हो चुका है, तो हमने डायरेक्ट ही ट्विस्टिंग कर लेनी है। एक ट्विस्टिंग के बाद ये दूसरी ट्विस्टिंग भी हमने कर लेनी है ऐसे। इन दो को सीधा बुनेंगे, एक फंदा ये भी उल्टा आएगा और ये बाकी के फंदे भी उल्टा आ जाएंगे। एज स्टिच को हम सीधा बुन लेंगे। तो ऐसे हमारी ये रो 19 कंप्लीट हो गई। अब 20वीं सिलाई रो 20, इसमें हम फिर से सारे फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारी 20 सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई, 20 रोज, और इन्हीं को हमने अब बार बार रिपीट करना है। कीप रिपीटिंग these 20 रोज। देखिए पहली सिलाई में हमने एक फंदा स्लिप करने के बाद चार उल्टे, चार सीधे, चार उल्टे बुने थे और इन्हीं को रिपीट किया था। तो यहाँ पे फिर से यही होगा, अब रो 1 ही बुनी जाएगी, चार उल्टे ऐसे। थोड़ा सा आपको स्टार्ट करना बता दूंगी ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे। देखिए चार उल्टे आ जाएंगे ऐसे, फिर चार सीधे आ जाएंगे, एक दो तीन चार, और फिर से चार उल्टे, और यही 12 फंदे हम फिर से बार बार रिपीट करते हुए चलेंगे। तो ये जो 20 सिलाइयाँ हमने बार बार रिपीट की है, उसके बाद जो हमारा पैटर्न बना है ये डायमंड केबल्स पैटर्न है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा ये लगता है बनने के बाद और इतना आसान है, लेकिन बनाने के बाद देखिए आपको कितना ये ऐसे लगेगा कि पता नहीं कितना मुश्किल होगा ये बनाने में। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो के साथ, तब तक thank you.